हलो दोस्तों जैसा कि आप सुर जानते हैं येही ducks सींता का घर Wish क्रता और यहां पर भी सुरू का समय है चली देखते आज की कहाने में क्या होता है । पर नेलू आगन की सफाय कर रही होती है। जाडू लगाने का नहीं तो मेरा बिल्कुल भी मन नहीं करता है बहुत ही सरकटा है यह बोलते हुए निलू आंगन की सफाई कर रही होती है मुस्रम बड़ा बैमान है आज पहली बार अरे वा गाना काती हुए जाडू लगाने का मज़ा है कुछ और होता है और यहां पर निलू मज़े मज़े में छाडू लगा रही होती है अरे शिवम बेटा रो मत जाओ जाओ मेरे तुम्हें बोला ना बाहर जाकर खेलो तुमसे भी छोटी छोटे बच्चे बाहर खेलते हैं लेकिन तुम तो देगो कितना जदा डरते हो अरे नहीं नहीं छोटी बच्चे को बिल्कुल भी डौ कुछ नी बोलते हैं अगर तुम उन्हें छेडोगे तो तुम्हें जरूर काटेंगे उन्हें कुछ भी मत बोलना ठीक है ना इसी को प्रेशान मत करना जाओ जाओ अराम से जाकर बाहर बच्चों के साथ में खेलो ठ प्राइफिक बहुत जदा होता है यह खेलने जाना किर्केट मैच खेलना बोल से खेलना और यहां पर माधुरी भी शीवम के साथ-साथ खेलने के लिए जाने लगती है माधुरी को तर देखो शीवम का कितना ख्याल है अचे माधुरी तुम जाई रही तो उसका अच्छे से क्जाल लगती है यह अग जाड़ो पूरा ही हो गया अब मुझे और काम करना पड़ेगा अरे नहीं सीता कहां पर चली गई है ये लड़की भीना अरे सीता सीता कहां पर हो तुम अरे ये क्या ये सीता भीना शीवम की चक्कर में लगी रहती है पूरा टाइम अब देखो वहां पर जाकर खड़ी होगी पदर नहीं वहां पर क्या कर रही है अखिर मुझे सीता की समझ में ही नहीं आती है या क्या करती रहती है मुझे तो कुछ भी समझ में नहीं आता है चलो रोसोई देख लेती हूं जाकर क्या बनाना है आज खाने में और यहां पर शीवम बच्चों के साथ में जगड रहा होता है और यहां पर शीवम दो बच्चों के साथ में दूद की बोतल के उपर जगड रहा होता है और यहां पर माधुरी भी शीवम का साथ देने लगती है और बच्चों को परेशान करने लगती है मेरा दूदू पर मादुरी भी शीवं के पीछे पीछे ही जाने लगती है और यहां पर किमम्स बच्चों का दू शीन कर ले आता है और जल्दी से लेट कर पीने लगता है तरिस्टी दूदू तरिस्टी दूदू ममि दूदू चाहिए मिला दूदू और यहाँ पर यह चोटा वाले रड़का बहुत ज़्यादा रोने लगता है वे यहाँ पर बड़े वाले को बहुत ज़्यादा गुसा आ जाता है शिवम के उपर अपने दुद्दु लाना लाना लो चलो जाते हैं दुद्दु और फिर यहाँ पर दोनों भाई शिवम के घर पर जाने लगते हैं अपना दूद लेने के लिए तभी यहाँ पर मादरी दोनों बच्चों को देख लेती है और जिल्दी से उनके आगे आकर खड़ी हो जाती है और यहाँ पर दोनों बच्चे बहुत जदा रोने लगते हैं और यहाँ पर सीता जल्दी से बाहर की तरफ आने लगती है अरे शिवाम शिवाम अरे अरे यह क्या यह किसके दो बच्चे हैं अरे वादे को तो कितने प्यारे हैं ठाकता है दोनों जड़वा बच्चे हैं अरे लेकिन शिवाम के रोने के आवाज थी अरे नहीं यह तो यह दोनों बच्चे ही रो रहे हैं अरे बेटा तुम किसके ब अधितलों कुलों कि क्या मादुरी क्या से आप में क्या करने में बात्तों के गार आने का दोनों बुदू को प्सक्राइब क्या है इनका वह दूदू कों ले गया शओं रहें पर ऑなたं पल Canad कुल औरकर पोरोगा दूदू यहां पर क्या कर रहे हो तुम के बाहर से खेल कर कब आए इतनी बड़ी दोटकी बोतल किसकी है यह क्या मुझे सब कुछ समझ में आगे अच्छा तो बात यह है अरे शीवाम तुम्हारी हिमत कैसे इन दोनों बच्चों को रुलाने की इतने बड़ी हो गए वो इतने किसी का जूटा दूद नहीं है यह बच्चे बहुते रो रहे हैं किसके बच्चे किता बढ़ा करनामा किया है अरे आकिर क्या कर दिया ऐसा भी मेरे प्यारे शिवम ने तुम भी ना उसे राटने का कोई मौका ही नहीं छोड़ती हो अरे दिदी आप उसके पक्ष मत लीजिए लिए मेरे साथ में बाहर आपको दिखाती हूँ अरे बाहर क्या है चलिए ना मैं आपको दिखाती हूँ दिदी चलिए चलिए मेरे साथ में अरे आखिर क्या कर दिया शिवम ने मैं भिनार शिवम का ही पक्स लेने लगती हूँ ये देखे दिदी अरे अरे वा सीता ये किसके बच्चे है कि देन उननों उननों से हैं अरे वा कितने प्यारे हैं ये अरे लेकिन इतना सदा क्यों रो रहे हैं सिता अरे आजाओ बेटा तुम किसके बच्चे हो यहाँ पर क्या करो इतने छोटे से हो वे चोट लग जाएगी ऐसे बाहर नहीं खुमते हैं छोटे बच्चे अरे सिता बताओ ना आखिरी किसके बच् अरे क्या सीता शिवम की आदतों बहुत ही खराब होगी सच में अरे सीता मुझे लगता है हम लोगों को डाटना चाहिए और उसका स्कुल में एडमिशन करवा देना चाहिए है ना अरे हा दीदी मैं आपको कब से यही तो बोल रहे हूँ लेकिन आप भी ना शिवम को हमेशे बचाती रहती है बस देखे उसके वज़े से आज एक सब क्या हुआ दो बच्चे बिचारे कितना रो रहे हैं उसी तो देखे नहीं चारे चली चली इन घर में लेके चलती हैं इनक तुम्हारी दूद की बोतल अरे लगता है दो दो एकी बोतल से दूद पीते हैं अरे सीता लेकिन अब यह सोचो हम इन दोनों बच्चों को इनके घर तक कैसे पहुचाएं अरे हाँ दीदी मैं भी वही सोच रही हूँ अरे शिवम कहां पर चला गया है शिवम शिवम कहां घर पर भी आएंगे ना हम उने सारी बात बता देंगे ठीक है ना यहां सीता हम उने पूरे बात ससच बताएंगे नहीं तो वह हमें गलती संजेंगे लिए हम उनका इंतिजार करते हैं और फिर यहां पर नेलू चोटे बच्चे को दूद पिलाने लगती है चुप हो जाओ चुप हो जाओ ये लो दूद पियो थेंगे चुप हो जाओ देको तुम्हारे ममी पापा आहि रहे तुम्हें लेने के लिए रो मत और यहां पर नेलू और सीता दोनों बच्चो को बहुत जादा प्यार करने लगती हैं दोस्तों अगर आपको हमारी यह कहानी अच्छे ल झाल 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 झाल